अब हम Comics Numbers के बारे में discuss करेंगे और in में किस तरह हम addition subtraction multiplication और division कर सकते हैं हैं complex numbers इसी तरह और भी मजीद operations है, जो हम आगे देखेंगे, inverses, conjugate, निकालना, ठीक है, complex number का, और conjugate निकालने की ज़रूबर पेशाती है, उसका फाइदा किया, ये भी हम आगे देखेंगे, आने वाली वीडियो में, इसी तरह सबसे important complex functions, जिसका बहुत ज्यादा इस्तमाला आने वाल से, complex number को हमने किस तरह से समझना है, तो complex number को हम as a point लेंगे argon plane पे, ठीक है, argon plane क्या है, बिलकुर उसी तरह xy-axis जिस तरह हम normal बनाते हैं, ये जो real part है complex number का, इसको हम x-axis पे plot करेंगे, ठीक है, और ये जो imaginary part है, second part है, जिसके साथ iota है, इसको हम y-axis पे plot करेंगे, तो ये हम हमारा argon plane क्या लाएगा, x-axis पे अगर real लिखा हुआ है, और y-axis पे imaginary numbers है, यानि यहाँ पे iota, two iota और नीचे minus iota ये लिखा है, तो ये argon plane है, और ये हमारा जो होगा, इसकी जो dimension होगी, वो one dimension होगी, complex numbers में, ये complex plane है, one dimension, one dimension का मतलब क्या है, इसमें मौजूद जो भी point वो एक single position को define करेगा, यानि ये दोनों मिलाकर एक single number बना रहे हैं, ये दो different numbers नहीं है, ये दोनों मिलाकर एक single number बना रहे हैं, क्योंकि extension है, further real number system की, तो real number system में क्या होता है, ये जो imaginary part है, ये zero होता है, क्योंकि ये जो y है, ये zero होता है, जब y zero होगा, तो zero, iota से multiply होगा, जो zero हो जाएगा, सिर्फ real part रहे जाता है, उस real part को हम कहां plot कर सकते हैं, ठीक है, हम single number line पर plot कर सकते हैं, उस real part को अगर ये सिर्फ x रहे जाएगा, तो यह 0, ठीक है, तो real number system में क्या होगा, यह एक single line, यह r1 होगी, ठीक है, लेकिन अगर imaginary part भी है, तो imaginary part भी है, तो complex पुरा plane मनाना पड़ेगा, xyxs मिला कर एक single number बनाएगा, एक single position मनाएगा point, तो यह c1 plane है, ठीक है, real number में क्या होता है, सिर्फ एक line से ही position define हो जाएगी, बिल्कुल इसी तरह, अगर imaginary part 0 होगा, तो हम उसको यहां भी बना सकते हैं, सिर्फ जो भी point plot होगा, वो यहां पर सिर्फ इस line पे आएगा, x-axis वाली line पे, लेकिन जो हम normally देखते हैं, जो हमारे पास x-y plane होता है, असल में यह r2 plane होता है, ठीक है, two dimensional plane होता है, इसमें x भी real है और y भी real है, तो आपने यह लाज़मी देखना है, x भी real और y भी real, तो यह r2 plane है, two dimensional plane है, इसमें हम ज्यादा तर जो हे वो functions plot करते हैं, मिसाल के तोर पे x को हम एज़ा input लेते हैं, एक कोई function example के तोर पे लेते हैं, y is equal to x-square, यह हमारा input होता है, जिसको हम x axis पर plot करते हैं, और जो output होता हम y axis पर plot करते हैं, आप चाहें तो separate भी plot कर सकते हैं, ठीक है, input को आप एक single number line पर r1 पर plot कर दें, और यह भी हमारे पास एक तरीके कार है, और output को आप जो हे वो, एक अलाइदा single number line पर plot कर दें, वरना आप चाहें तो दोनों को मिलाकर अगर आप combine effect देखना चाहते हैं, तो दोनों को मिलाकर यहां पर plot कर लें, इसमें मुझूद हर एक point, जो हे वो, जिसे यह 2 है और y4 है, तो यह point, क्या कहलाएगा, r2, यह दोनों मिलाकर two dimension जो हे वो बनाएगी, एक input है और एक output है, इसी तरह से यहाँ पर क्या है, यहाँ पर हर एक point two dimension नहीं बनाएगा, बलके यहाँ पर हर एक point क्या बनाएगा, एक single number होगा, या एक position को define करेगा, single number position को define करेगा, अच्छे, इसमें क्या था, जब यह function था, हम छोटा सा overview function का भी देख लेते हैं, complex function का भी, जब यह function था, real में, तो हमने उसको x y axis पर plot किया, या दोनों के लिए separate number line बना सकते हैं, single number line, ठीके, तो यह हमारे पास क्या था, input था, जिसको हम independent variable भी कहते हैं, और यह output था, जो हमारा dependent variable है, इसी दरह से यह input independent variable और यह output dependent variable, ठीके, different ways हैं, एक ही function के, को देखने के, अच्छा, numbers की अगर हम बात करें, वापस complex number पर आते हैं, अगर complex number की बात करें, तो आपने याद रखना है, यहाँ पर हम x और y की जगह तमाम numbers नहीं रख सकते हैं, यह function है, function में आप x की जगह जो भी number आप रख सकते हैं, आपको allowed है, वो domain के रख अगर, यह भी function के तोर पे, अगर मैं इसको लूँगा, तो हम x और y की जगह तमाम numbers जो भी हम रख सकते हैं, allowed हैं, तो वो domain होगा, वो तमाम के तमाम हम कहां plot करेंगे, इस पूरे plane पे plot करेंगे, यहाँ एक्स की value भी आईगी, और y की value भी आईगी, दोनों मिला कर input बनाए एक्स और y, यहाँ पे क्या था real numbers में, input सिर्फ एक single number line थी, क्योंकि सिर्फ एक ही, जो है, वो real number है, real variable है, जिसकी जगह हम numbers रख सकते हैं, यहाँ पे हमारे पास, दो choices है, real part भी है, और imaginary part भी है, दोनों की जगह हम number रखेंगे, तो हमारे पास input बनेगा, ठीक है, तो two dimensions मिला कर, एक single number बनाएंगी, जो पूरा का पूरा, इस complex plane पर आ जाएगा, obviously मैं कोई भी number रखूँगा, तो function के हिसाप से, मिसाल के तोर पर अगर यह function होता, z is equal to x square plus 2 cos y iota, अगर यह function होता, तो क्या होता, कि x और y की जगह में, जो भी number रखता है, ठीक है, हम जो भी number यहाँ पर रखते हैं, तो वो यहाँ पर plot होता, और जो भी result आता इसका, वो output होता, x, y की जगह हम रखते हैं, वो input होता, जिसे यहाँ single number input था, यहाँ पर दो number input होंगे, और जो भी result आएगा, वो भी यकीनन complex number का result भी complex number ही होगा, तो वो भी यकीनन real part और imaginary part पर होगा, तो उसके होगा, output plot करने के लिए हमें once again एक complex plane चाहिए होगा, क्योंकि हम three dimensional world में रहते हैं, तो दो input की dimensions आगे, real और imaginary, मुझे मजीद real और imaginary dimension चाहिए, किसके लिए complex के लिए, तो उसको हम इस तरह plot नहीं कर सकते हैं, हमारे पास different ideas है, उसको plot करने के सब एक तो यह idea है, कि जो input है, हम x और y ले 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 और जो output है, उसके लिए भी हम एक अलहदा से जो है, एक plane बना ले, ठीक है, इसको हम x, y कहते हैं, यह input के लिए हमने रख दिया और जो result आएगा, उसको हम output के लिए u और v कहेंगे, ठीक है, यह भी हमने argon plane बनाया है, c1, और input का यह point, output पे कहां पे जाके plot होगा, यह भी यह किनन एक point होगा, और तमाम points रख देंगे, तो output पे भी, वही सारे तमाम points जो भी plot होगे, वह हमारा output plane रहेगा, एक तो यह तरीका है, उसके लाब रिमान surface, और भी कुछ methods है, हमारे पास, coloring domain method, वह भी हम देखेंगे, आने वाली videos में, ठीक है, कि हम function को किस असला नहीं था, real function में क्या है, कि A की single number line पे input plot हो सकता है, और A की single number line पे output plot हो सकता है, तो दो dimensions है, दोनों को मिला के भी हम plot कर सकते हैं, यहां नहीं कर सकते हैं, ठीक है, यहां दो dimensions जो है, वो input के लिए serve हो गई, इसी तरह से हमें 2 dimensions output के लिए भी चाहिए, तो total हमें 4 dimensions चाह के कार इसके लिए use करेंगी, जब complex functions की बात आईगी, यह तो complex function की बात है, वापस हम complex numbers पे आते हैं, complex numbers में क्या है, हम तमाम यह तमाम numbers रखने के लिए allowed नहीं है, जब number की बात होती है, तो हम एक single number रखेंगे, ठीक है, single number से क्या मक्सद है, मैंने कोई भी एक choice ले ले ली, x single number है, अब हम number से start करते हैं, उसको हम किस तरह argand plane पे, देखेंगे, उसको हम as a point देखेंगे, और पिर उसके बाद पर दर हम देखेंगे, कि addition, subtraction, multiplication, division, हम किस तरह जो है, वो कर सकते हैं, इस argand plane पे, यह हमारा complex plane है, यह real part है, और यह imaginary part है, ठीक है, imaginary part पे देखें, तमाम के numbers के साथ, आयोटा लिखा हुआ है, ठीक हमारा point है, ठीक है, z1, यह complex number है, 3 plus 3 आयोटा, ठीक है, as a point हमने तसवर करना है, argand plane पे, तो हम point को किस तरह लिख सकते हैं, ordered pair में, यानि पहले वाला part लाजमी x होगा, और दूसरा वाला part लाजमी y होगा, यानि यह x जो है, वो 3 है, और y जो है, वो 2 है, यानि imaginary part क्या है, 2 आयोटा, तो इसको हम कैसे लिखेंगे, 3 plus 2 आयोटा, दोनों plus में है, तो plus 3 plus 2 आयोटा, यह हमारा पहला complex number होगा, तो हमने क्या तसवर करना है, point तसवर करना है, इस complex plane पे, complex number को, इस argand plane पे, ठीक है, यह हमारे तमाम points है, it means, यह तमा minus 3 है, real में, और imaginary में क्या है, 4 आयोटा, यानिके, यह minus 3 plus 4 आयोटा, यह complex number है, क्योंकि second quadrant में, जो है, वो negative होता है, x-axis और y-axis positive होता है, ठीक है, यहाँ ले आते हैं, यह complex number है, minus 3, minus 2 आयोटा, ठीक है, यह minus 3 है, यह minus 2 आयोटा है, इसी दरह से, यहाँ पे, plus 4, minus 3 आयोटा, ठीक है, यह plus 4, और यह minus 3 आयोटा, यह complex number है, इतनीज यह पूरा का पूरा argand plane क्या है, complex numbers पे मौझूद है, इसमें, जहाँ भी हम अपने point को ले जाएंगे, वो हमारा क्या होगा, एक complex number होगा, ठीक है, यह हमारा एक complex number है, इसी तरह से, यह हमारा दूसरा complex number है, दो complex number होगा है, ठीक है, दो, तीन, चार, अब हम दीखना चाहते हैं, हमारा अगला step क्या है, कि इनको हम किस तरह add और subtract कर सकते हैं, complex numbers को,